मेरे बच्चे, आज मैं तुझे अच्छी अच्छी बातें बताता हूँ, जिसे सुनकर तेरे मन को सुकून मिलेगा। गर्मी के मौसम में पत्ते सूखने पर पक्षी घोंसला नहीं छोड़ते, क्योंकि वे जानते हैं फिर से बाहर आएगी, पेड़ पर नए पत्ते उगेंगे। इसलिए मेरे बच्चे, ज़िंदगी में अगर दुख है तो परेशान मत होना, अच्छे दिन भी आएंगे। क्यों रोते हो मन का ना होने पर? जो लिखा है वो तो होकर रहेगा। ईश्वर एक रास्ता बंद करता है तो कई रास्ते खोल देता है। अगर आप किसी इंसान की निन्यानवे इच्छाइयों को छोड़कर एक बुराई पर ताना मारोगे तो अगली दफ़ा तुम उन निन्यानवे अच्छाइयों की उम्मीद मत करना। दिल के सच्चे लोग इस छल कपट की दुनिया में अकेले रह जाते हैं, लेकिन ऐसे लोगों का साथ ईश्वर देने के लिए आता है। मन की सच्चाई और अच्छाई कभी व्यर्थ नहीं जाती। ये वो पूजा है जिसकी खोज ईश्वर खुद करते हैं। यदि तुम्हारे अंदर खुद को बदलने की ताकत नहीं तो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं कि तुम भगवान या भाग्य को दोष दो। मेरे बच्चे, ये तीन चीज़ें हमेशा याद रखो: कोशिश, सच्चाई, विश्वास। कोशिश अपने बेहतर भविष्य के लिए, सच्चाई अपने काम के प्रति और विश्वास ईश्वर के प्रति। फिर देखना सफलता आपके कदम चूमेगी। कम उम्र में मिला सुख इंसान को कभी समझदार नहीं बनने देता और कम उम्र में मिला दुख बहुत समझदार बना देता है। खुद के व्यक्तित्व के लिए तो बातें महत्वपूर्ण हैं। खुद को तराशो और खुद को तलाशो, तभी असल में तुम्हारा किरदार निभाने योग्य बनता है। अच्छे लोग हमेशा पारे की तरह होते हैं। अगर आप चोट करो तो टूटते नहीं, बल्कि फिसल कर आपकी ज़िंदगी में से निकल जाते हैं। अच्छे लोगों को अपनी ज़िंदगी में से मत जाने दो। अच्छे लोग ना तो पैसे से खरीदे जा सकते हैं और ना ही उधार पर मिलते हैं। कोई ठुकरा दे तो गलत रास्ते पर मत जाओ, अपना रास्ता चुनो, अपनी मंजिलें चुनो, ताकि उनको गलत साबित कर दो। कोई हमारी गलतियां निकालता है तो हमें खुश होना चाहिए, क्योंकि कोई तो है जो हमें पूर्ण दोष रहित बनाने के लिए अपना दिमाग और समय दे रहा है। रिश्ते हल्की फुल्की इमारत की तरह होते हैं। दरारें नज़र आएँ तो इमारत तोड़िए मत, मुरम्मत कीजिए। अगर रिश्तों में भी दरारें हैं तो उन्हें तोड़िए मत, उन्हें संवारिए। मैं सही, वो गलत, यही एक सोच कीमती रिश्तों को ख़त्म कर देती है। कोई आपसे नाराज़ है और उसे यह गरूर है कि आप उसे मना लेंगे तो उसका गरूर कभी मत तोड़ना। सोच अच्छी रखो, लोग अपने आप अच्छे लगने लगेंगे। नीयत अच्छी रखो, काम अपने आप ठीक होने लगेंगे। इंसान की सबसे बड़ी हार तब होती है जब वो खुद सही होकर भी गलत लोगों के आगे सिर झुका लेता है। प्रकृति का काम तो हमें सिर्फ मिलाना है, लेकिन संबंधों की दूरियाँ और नज़दीकियों का निर्धारण हमारा व्यवहार करता है। बिना स्वार्थ के भला करके देखिए, आपकी तमाम उलझने ऊपर वाला सुलझा देगा। जिसने पहले तुम्हारा उपकार किया हो, अगर वो कोई अपराध भी करे तो उसके उपकार को याद करके उसे क्षमा कर दो। और मेरे बच्चे, कभी किसी का दिल मत दुखाओ। जब सहने वाला जुल्म सहकर भी मुस्कुरा दे तो उसका बदला ऊपर वाला लेता है। जन्म से बटने वाली मिठाई से शुरू हुआ ज़िंदगी का खेल, शराब की खीर के साथ ख़त्म हो गया ये खेल। यही तो जीवन की मिठास है। और दुर्भाग्य की बात है कि दोनों अवस्था में बंदा खुद नहीं खा सकता। मेरे बच्चों, मुस्कुराते रहो, मुस्कुराते रहो। एक दिन ज़िंदगी भी आपको परेशान करते करते थक जाएगी। खुश रहो मेरे बच्चों, हमेशा खुश रहो। बस आज इतना ही। अगर आपको बाबा की बातें अच्छी लगी हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर भी करें, ताकि बाबा की बातें सब लोगों तक पहुंच पाएँ। ओम साई राम।